नमस्कार, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार, इसका प्रश्न छः हम करने जा रहे हैं। देखिए, एक संख्या पाँच और बारह दोनों से विभाज्य है, यानी एक संख्या ऐसी है जो पाँच के पहाड़े में भी आती है और बारह के पहाड़े में भी आती है। किस अन्य संख्या से यह संख्या सदैव विभाज्य होगी, हमें पता करना है, और कौन सी संख्या ऐसी होगी जिससे यह संख्या हमेशा विभाज्य होगी। तो आइए देखते हैं। इसके लिए बच्चों हम सबसे पहले लिखेंगे पाँच के गुणज। पाँच के गुणज हैं पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, साठ, पैंसठ, सत्तर, पचहत्तर, अस्सी, पचासी, नब्बे, इस प्रकार से। इसी प्रकार से हम लिखते हैं बारह के गुणज। तो देखिए बारह के गुणज कौन से होंगे? <clears throat> बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, साठ, बहत्तर, चौरासी, छियानवे, एक सौ आठ, एक सौ बीस, एक सौ बत्तीस, इस प्रकार से। ठीक है बच्चों, हमें इनका सार्वगुणज देखना है। सार्वगुणज देखना है। तो देखिए यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे बच्चों, सबसे पहली संख्या जो दोनों में कॉमन आएगी वो होगी साठ। देखिए साठ यहाँ भी है और साठ यहाँ भी है। इसके अलावा और छोटी कोई संख्या नहीं है जो दोनों के पहाड़े में आती हो। इसी प्रकार से देखिए पाँच के पहाड़े में आगे जाकर एक सौ बीस आएगा और बारह के पहाड़े में भी एक सौ बीस है। ठीक है, तो ये आया है सार्वगुणज आए हैं इसके साठ और एक सौ बीस। तो देखिए इसमें सबसे छोटा सार्वगुणज कितना है? साठ। सबसे छोटा साठ है ना, इसका अर्थ यह है दी गई संख्या साठ से सदैव विभाज्य होगी।
क्यों? क्योंकि पाँच और बारह का सबसे छोटा सार्वगुणज है साठ। इसका अर्थ है कि जो भी यह संख्या, एक संख्या पाँच और बारह दोनों से विभाज्य है, तो कोई ऐसी संख्या जो पाँच और बारह दोनों के पहाड़े में आती है तो वह संख्या साठ के पहाड़े में ज़रूर आती होगी, क्योंकि साठ ही बारह और पाँच का सबसे छोटा गुणज है, यानी सबसे पहले साठ ही है जो बारह और पाँच दोनों के पहाड़े में आता है। तो इसका मतलब साठ जो है, साठ से दी गई संख्या हमेशा ही विभाज्य होगी। बस इतना सा ही काम था इस प्रश्न में। आशा करता हूँ यह प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।